जय श्री महाकाल, जय बाबा साहेब। आप सभी का बाबा साहेब के चैनल Baba Saheb's Aroma Therapy में स्वागत है। इस वीडियो में हम अंबर इत्र के उपयोग के बारे में बात करेंगे। अंबर एक इत्र होता है और उसके उपयोग क्या-क्या हैं उनके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, चर्चा करने वाले हैं इस वीडियो में। अंबर का वैज्ञानिक नाम पिनस सुकिनिफेरा है। अंबर व्हेल से एक उत्सर्जन है, मतलब वो व्हेल में से निकलने वाला कोई सब्सटेंस है जो फॉसिल फ्यूल के फॉर्म में समुद्र में पाया जाता है। यह महासागरों पर तैरता हुआ पाया जाता है या दुनिया भर के कई देशों के तटों से एकत्र किया जाता है। ये फ्लोट करता है, तैरता है। अंबर व्हेल की आंतों में बनता है। एम्बेरिस व्यापक शुक्राणु व्हेल का एक पैथोलॉजिकल स्राव है। स्राव है मतलब निकलता है, बहता है। जानवर एम्बरग्रिस को अनायास छोड़ देता है। ताज़ा निष्कासित एम्बरग्रीस में आमतौर पर एक गहरा काला रंग, एक नरम स्थिति और मतली की गंध होती है। समुद्र का पानी और वातावरण अंबर को हल्का रंग देता है, सिल्वर-ग्रे से गोल्डन पीला, जब तक कि अंत में यह लगभग सफ़ेद नहीं हो जाता। मतलब अंत जो प्रोडक्ट है अंबर, वो सफ़ेद ही होता है, कलरलेस होता है। इसकी गंध परिष्कृत, मीठी, बहुत सुखद और विशेषता बन जाती है। यह जानवर 20वीं शताब्दी की शुरुआत में रासायनिक उद्योग के आगमन से पहले कच्चे माल का एक विशाल स्रोत था। अंबर को अपने अजीबोगरीब गुणों के लिए सदियों से बेशकीमती माना गया है। इसका उपयोग इत्र उद्योग में ठीक इत्र के लिए, औषधिक प्रयोजन के लिए और एक कामोद्दीपक के रूप में प्रयोग किया जाता है। अंबर का उपयोग भोजन के स्वाद को बढ़ाने और हर्बल और होम्योपैथिक उपचार के लिए भी किया जाता है। गुलाब के समकक्ष अंबर को माना जाता है और अंबर को सुगंध के राजकुमार के रूप में पहचाना जाता है। इसे चंदन के तेल में पीसने के लिए बनाया जाता है। यह छोटी व्हेल की पूंछ के पास दाईं ओर उत्पन्न होता है। अंबर समुद्र तटों पर पाया जाता है और कच्चा और गंदा दिखता है, जिसका कि बाद में रिफाइनमेंट होता है, उसको कलरलेस किया जाता है।
मस्क के बाद यह अंबर जो है वो सबसे अच्छा इत्र माना जाता है। अंबर के काफ़ी सारे रूप होते हैं, प्रकार होते हैं। सफ़ेद, ग्रे, लाल, पीला, हरा, नीला और काला। या ये कह सकते हैं बहुरंगी होते हैं। कुछ देशों में यह दुल्हनों द्वारा खुशी और लंबे जीवन की सुनिश्चितता के लिए प्रयोग में लाया जाता है। और योध, युद्ध में योद्धा जो हैं वो सुरक्षा के लिए इसको लगाते हैं। अंबर समुद्र तटों पर पानी में तैरता हुआ मिलता है। अब हम आते हैं औषधिक उपयोग जो हैं अंबर के। अंबर ऊर्जा को पुनर्स्थापित करता है और जीवन सक्रिय बलों को बढ़ावा देता है। अंबर मस्तिष्क और हृदय ब्लॉक में इलाज के लिए मदद करता है। अंबर नसों और इंद्रियों को विश्राम की ओर मोड़ने के लिए एक गतिशील बल है। इसका उपयोग किया जाता है जहाँ पर इंद्रियाँ वश में नहीं है या इंद्रियाँ जो हैं वो ज़्यादा थकी हुई हैं, तो उसके लिए हम इसका उपयोग करते हैं। ये पुनर्स्थापित वाला जो अभी मैंने पॉइंट बताया, अंबर नसों और इंद्रियों को विश्राम प्रदान करता है। पुरुष अपनी यौन शक्ति को बढ़ाने के लिए अंबर खाते हैं और महिलाएँ बांझपन को ठीक करने के लिए इसे खाती हैं और उपयोग में लाती हैं या शरीर के ऊपर लगाती हैं। अंबर शरीर को भी मजबूत बनाता है और लकवा, पेट की समस्या को ठीक करने में मदद करता है। अंबर मस्तिष्क और हृदय ब्लॉकों में के इलाज में मदद करता है। यदि इसका उपयोग पेय में किया जाता है तो ये विशेष है, लेकिन अंबर इत्र को लगाने से भी उन समस्याओं का निदान होता है। ये अभी जो मस्तिष्क और हृदय ब्लॉकेज के बारे में मैंने बताया उसके बारे में है, और ये फॉसिल से मिलता है। और एक और इसका जो महत्वपूर्ण उपयोग है, अंबर को सांस में लिया जाता है तो यह फ्लू के लक्षणों, सर दर्द और माइग्रेन में राहत देता है। तो अगर इसको स्मेल करेंगे तो इससे स्मेल जो है उसकी इफ़ेक्ट ऐसा रहेगा कि फ्लू के लक्षणों को दूर कर देगा और माइग्रेन अगर है, सरदर्द है तो उसको भी ठीक करेगा। अगर आपके कोई भी प्रश्न है तो आप इस वीडियो के पहले स्लाइड के ऊपर आपको ईमेल आईडी दिखा होगा, उस ईमेल आईडी पर आप आपके प्रश्न मेल कर सकते हैं और उनका हम जवाब तुरंत देंगे। ये बहुत उपयोगी जानकारी है। इत्र का उपयोग करें और जो अल्कोहलिक Perfumes हैं उनसे बचें, क्योंकि ये नेचुरल प्रोडक्ट हैं और इनसे काफ़ी हद तक समस्याओं का निदान हो जाता है। आप ध्यान रखिएगा और हम अगले वीडियो में मिलेंगे। तब तक आप खुश रहिए, इत्र का उपयोग कीजिए। जय श्री महाकाल, जय बाबा साहेब।